फिटनेस और न्यूट्रिशन क्षेत्र में इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू के बेल आइकॉन पर क्लिक करें हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्ते दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको एग योक खाना डायबेटिक लोगों के लिए अच्छा है या बुरा, ये बताने वाला हूं। एग योक का सीमित मात्रा में सेवन डायबेटिक लोगों के लिए बैलेंस डाइट का हिस्सा होता है। एग योक प्रोटीन, विटामिन जैसे कि बी ट्वेल्व और डी और मिनरल्स जैसे कि सेलेनियम सहित विभिन्न पोषक तत्वों का एक अच्छा स्रोत है। हालांकि कुछ बातों को ध्यान में रखना महत्वपूर्ण है, तो वो भाग कौन से है वो भी हम देखेंगे। नंबर वन, पोर्शन कंट्रोल। अंडे में कम कार्बोहाइड्रेट होते हैं। यदि आपको डायबिटीज है तो आप अपने कार्बोहाइड्रेट सेवन की जांच करना आपको अत्यंत अत्यंत जरूरी है, क्योंकि ये ब्लड शुगर लेवल को प्रभावित करता है। आमतौर पर एक पूरे अंडे में लगभग ओनली एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट ही होता है। Number two, diet priority. Diabetic लोगों में पर्सनल डाइट प्रायोरिटी और रिस्ट्रिक्शन अलग-अलग होते हैं। कुछ लोग व्हाइट egg पर ध्यान केंद्रित करना चुनते हैं, जिनमें कैलोरी और कार्बोहाइड्रेट कम होते हैं, जबकि अन्य अतिरिक्त पोषक तत्वों के लिए अपने आहार में होल egg यानी पूरा egg खाना जरूरी है। Number three, cholesterol. एग yolk में डाइटरी कोलेस्ट्रॉल की मात्रा अधिक होती है, जो अतीत में हृदय रोग से जोखिम वाले लोगों के लिए चिंता का विषय रहता है। हालांकि लेटेस्ट रिसर्च से पता चला है कि अधिकांश लोगों के लिए डाइटरी कोलेस्ट्रॉल का ब्लड कोलेस्ट्रॉल के लेवल पर ना के बराबर प्रभाव पड़ता है। Number four, balance and variety. Diabetic लोगों के लिए बैलेंस डाइट में विभिन्न फूड ग्रुप से विभिन्न प्रकार के फूड शामिल होने चाहिए। अंडे इस आहार का हिस्सा होते हैं, लेकिन प्रोटीन, फाइबर और हेल्दी फैट के अन्य स्रोतों को भी शामिल करना और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। Number five, ways of cooking. आप अंडे कैसे पकाते हैं यह भी उनके पोषण मूल्य को प्रभावित करता है। अंडे पकाते समय अत्यधिक मात्रा में मक्खन या तेल जैसे अनहेल्दी फैट्स ज़्यादा मात्रा में ना खाएं। खाना पकाने के लिए हेल्दी तरीकों को चुनें, जैसे कि उबलना या नॉन स्टिक कुकवेयर का उपयोग करना। अंततः आपका डाइट ही आपके डायबिटीज मैनेज करने का असरदार तरीका है।